जब कभी दूसरे विश्वियुद्ध की बात होती है तो एक देश को हमेशा भुला दिया जाता है जिसने अमेरिका से भी जादा सैनिक होई और अगर असैनिक मौतों को छोड़ दिया जाए तो शायद ही ऐसा कोई मित्र देश होगा जो इसकी बराबरी कर सके इस देश का नाम है भारत हमारा भारत इसी संदर्व से जोड़ी एक कहानी हम आपके सामने लिकर आए हैं जो यह बताती है कि कुछ भारती सैनिक भी ऐसे थे जिनने हिटलर की तरफ से लड़ना पड़ा जब दूसरा विश्विद शुरू हुआ तो भारत प्रिटेन का गुला रहा था तब ब्रिटिश और फ्रेंच सैनिकों के साथ बड़ी संख्या में भारती सैनिक भी युद्धिबंदी बना लिये गए इस कहानी का अगला अध्याय तब लिखा गया जब सुवास्चंद्र बोस अफगानिस्तान के रास्ते जर्मनी पहुंच गए ऐसा उन्होंने दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है कि सिध्धान पर किया इसके अलावा और कोई बजा नहीं हो सकती थी ना तो उनकी सोच हिटलर से मिलती थी ना ही भारत जर्मनी के लक्ष एक थे उन्होंने जर्मनी के विदेश मंत्री रिवेंट्रॉप हिमलर एवं खुद हिटलर से मुलाकात की इसके बाद उन्हें फ्री इंडिया रेडियो स्टेशन चलाने की अनुमती मिल गई लगबक इसी समय डेजर्ट फॉक्स के इंडियन नेशनल आर्मी बनाने की खोशना कर दी गई जर्मनी की सेना इसे फ्री इंडियन लीजन के नाम से जानती थी इसकी वर्दी तो जर्मनी की वर्दी जैसी ही थी पर इसके कंदों में फ्री इंडियन लीजन का पैच हुआ करता था ऐसा माना जाता है कि इसकी संख्या कभी भी साड़े चारहजार से जादा नहीं रही इस रेजिमेंट से एक वादा किया गया था कि इनका उपयोग केवल भारत में ब्रिटिस सेना के खिलाफ किया जाएगा पर यह वादा बहुत जल्द तोड़ दिया गया इस लीजन का नाम बदलकर 950 पैंजर ग्रेनेडियर इ को तैनात किया गया जहां इस रेजिमेंट को स्थानिये लोगों के गुस्से का सामना करना पड़ा डीडे के बाद यह रेजिमेंट काफी मुश्किल में आ गई एक तरफ जर्मनी की सेना थी वहीं दूसरी तरफ वो सेना थी याने की ब्रिटिस सेना जो इन्हें गद्दार मानती थी अगस 1944 में इने फ्रांस से जर्मनी भेज दिया गया इसमें से एक कंपनी को जर्मनी से एटली भेज दिया गया जहां उसे पोलिश और बिटिस आर्मी का सामना करना पड़ा इस कंपनी ने 1945 में ब्रिटिस सेना के सामने आत्म समर्पन कर दिया पर अभी वहीं इस बचे कुछे सैनिक जर्मनी में मौझूद थे अब उन्होंने इस सब मुश्किल से बच निकलने के रास्ते खोजने शुरू किया और सभी रास्ते सुजलेंड की तरफ जाते थे पर सुजलेंड के सैनिकों ने उन्हें अंदर नहीं आने दिया ऐसा माना जाता है कि इन में से जादतर सैनिकों को फ्रेंच मुरक्कन आर्मी और अमेरिकन आर्मी के सामने आत्म सुखरपन करना पड़ा जिन्होंने इसे ब्रिटिश आर्मी को सौंप दिया गया ब्रिटिश आर्मी ने इने वहां से हिंदुस्तान भेज दिया जहां आजाद हिंद सीना के सैनिकों के साथ इन पर मुकदमा चलाए गया उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो लाइक करिए सबस्क्राइब करिए बैल आइकों पर क्लिक करिए और हो सके तो शेयर किये जाएगा क्योंकि इस चैनल के सिंदगी और मौत आपके शेयर करने पर ही निर्वर है